अगर आप सोच रहे हैं किस तरह का Business शुरू करें और कैसे Business शुरू करें, तो देखिए, जब हम किसी भी Business में पैसा इन्वेस्ट करते हैं तो हमें हमेशा डर रहता है कहीं ये Business डूब तो नहीं जाएगी, या फिर इस Business के अंदर मंदी या रिसेशन तो नहीं आएगी, या फिर मेरा सारा पैसा डूब तो नहीं जाएगा। तो देखिए, आप इसके बारे में ना ज़्यादा ना सोचें, क्योंकि हर एक Business का अपने फ़ायदे और नुकसान होता है। परंतु Business का जो सक्सेस है ये डिपेंड करता है आपका जुनून, आपका कमिटमेंट और आपके पेशेंस के ऊपर। और इसके अलावा देखिए, डिपेंड करता है जो बाज़ार चाहता है और जो आपको आता है, यानी आपका स्किल, आपका इंटरेस्ट और मार्केट के अंदर जो चीज़ें सबसे ज़्यादा डिमांड में है। तो चलिए, ऐसे ही कुछ Business ideas मैं आपको बताऊंगा जो हमेशा चलते रहेंगे। नमस्कार, मैं विजय कुमार, Business कंसल्टेंट। अब देखिए, सबसे पहले आता है फूड Business. फूड जो है ना, ये लोगों की बेसिक नीड होता है, यानी जो तीन बेसिक नीड है उसके अंदर फूड एक बेसिक नीड होता है जो कि लोगों को चाहिए ही चाहिए। देखिए, खाने के बिना कोई जीवित नहीं रह सकता और खाना हर किसी को चाहिए और ये कंपलसरी है। परंतु आज के टाइम पे अगर आप घर पे बैठे हैं और आप खाने के बारे में सोच रहे हैं तो फिर सबसे पहले आपको ध्यान में आता है जोमैटो या स्विगी, जो कि आपको आपका मनपसंद का खाना घर बैठे आपके पास पहुंचा देता है। यानी ना तो ये खाना बनाते हैं, ना ये इनका प्रोडक्ट है और ना इसके लिए इनको कोई बहुत बड़ी इंफ्रास्ट्रक्चर की ज़रूरत होती है, बल्कि खाना बनाने वाला कोई और है, खाने वाला कोई और है। ये सिर्फ एक प्लेटफॉर्म क्रिएट करके दोनों को एक साथ जोड़ देते हैं। यानी सेलर को बेचना आसान हो गया और बायर को ख़रीदना आसान हो गया। तो नॉर्मली इसको कहा जाता है फूड डिलीवरी सर्विस Business. और ये जो Business है ना, ये आज के टाइम पे लाखों करोड़ों की Business जनरेट कर रहा है। और ये Business करने वाला जो कंपनी है ना, अगर आप ध्यान से देखेंगे, ये शुरुआत होके 15-20 साल हुआ है। जैसे कि देखिए जोमैटो, जो कि 2008 में भारत के अंदर हरियाणा गुड़गांव में शुरुआत हुआ था, 15 साल की कंपनी, परंतु आज के टाइम पे इनका रेवेन्यू देखिए 7000 करोड़ से भी ज़्यादा का रेवेन्यू कर चुका है। इससे तो और भी इंटरेस्टिंग है स्विगी। स्विगी देखिए 2014 में शुरुआत हुआ था, 9 साल की कंपनी, भारत के अंदर बेंगलोर में शुरुआत हुआ था, परंतु आज के टाइम पे इनका रेवेन्यू देखिए 5700 करोड़ से भी ज़्यादा का रेवेन्यू कर चुके हैं। अब डोंजो को देखिए 2014 में शुरुआत हुआ था, भारत के अंदर बेंगलोर में शुरुआत हुआ था और इनका भी रेवेन्यू देखिए 200 करोड़ से भी ज़्यादा का रेवेन्यू है। या फिर देखिए आप फैसस को देखिए 2011 में शुरुआत हुआ था, 12 साल की कंपनी। मैजिक पिन को आप देखिए 2015 में शुरुआत हुआ था, 8 साल की कंपनी। ये सारे कंपनी जो है ना, ये लाखों करोड़ों की Business जनरेट कर रहे हैं। यानी ये जो सारे कंपनी है ना, इनका एग्जाम्पल मैं आपको क्यों दे रहा हूँ, आप ध्यान से देखिए ये सारे कंपनी कर क्या रहे हैं। ये किसी होटल या रेस्टोरेंट से खाना लेके आप तक पहुंचा रहे हैं। यानी इनका कोई आदमी उस होटल या रेस्टोरेंट के पास जाते हैं, खाना पिकअप करते हैं और आप तक पहुंचा देते हैं। यानी एक प्रकार का ये ट्रांसपोर्टेशन का काम ही कर रहे हैं।
तो आप सोचिए, किसी ने ये नहीं सोचा था कि इसके अंदर भी इतना बड़ा Business जनरेट हो सकता है, वो भी लाखों करोड़ों की Business, और ये कंपनी कर रहे हैं। और किसी को घर बैठे-बैठे 5 स्टार होटल का खाना अपने डाइनिंग के ऊपर मिल जाएगा, ये किसी ने कभी सोचा नहीं था, परंतु ये हो रहा है और लाखों करोड़ों की Business भी चल रहा है। तो देखिए, अगर आप इस इंडस्ट्री के अंदर आना चाहते हैं, आपके पास वो स्किल है और आप इंटरेस्ट रखते हैं, तो फिर आप खुद ब्रेनस्टॉर्मिंग करिए, क्योंकि फूड Business में ना Business करने के लिए बहुत कुछ है। जैसे कि देखिए, आप होटल या रेस्टोरेंट ओपन कर सकते हैं, आप ढाबा ओपन कर सकते हैं, या फिर देखिए आप फूड ब्लॉग्स बना सकते हैं, या फिर यूट्यूब पे आप फूड चैनल ओपन कर सकते हैं, ऑनलाइन कुकिंग क्लासेस आप प्रोवाइड कर सकते हैं, home bakery, food truck business भी आप कर सकते हैं, या फिर देखिए आप कैटरिंग सर्विस प्रोवाइड कर सकते हैं, टिफिन सर्विस प्रोवाइड कर सकते हैं, या फिर आइसक्रीम पार्लर आप ओपन कर सकते हैं, कॉफ़ी हाउस आप ओपन कर सकते हैं। ऐसे बहुत कुछ है फूड इंडस्ट्री के अंदर, जो आपको पसंद आए आप उसका Business शुरुआत कर सकते हैं। और दूसरा देखिए हेल्थ सेक्टर। देखिए आज के टाइम पे घर घर में लोग किसी ना किसी बीमार में पड़ते हैं, चाहे वो अमीर हो या फिर गरीब। और डायबिटीज़ और ब्लड प्रेशर की अगर हम बात करें, ये तो कॉमन हो चुका है। यानी खाने के बाद अगर लोगों को सबसे ज़्यादा ज़रूरी है वो है मेडिकल फैसिलिटीज़, और इसके अलावा मेडिसिन, डॉक्टर, पैथोलॉजी, यानी इसके अंदर भी कुछ ऐसे कंपनी है जो कि 10 सालों के भीतर करोड़ों की रेवेन्यू किया है। जैसे कि देखिए फार्म इजी, जो कि 2015 में भारत के अंदर मुंबई में शुरुआत हुआ था, यानी 8 साल की कंपनी, परंतु आज के टाइम पे इनका रेवेन्यू देखिए 5700 करोड़ से भी ये ज़्यादा का रेवेन्यू कर चुके हैं। ऐसे ही देखिए मेड लाइफ, जो कि भारत के अंदर शुरुआत हुआ था 2014 में, 9 साल की कंपनी, परंतु आज के टाइम पे इनका रेवेन्यू देखिए 300 करोड़ से भी ज़्यादा का रेवेन्यू कर चुके हैं। ऐसे ही देखिए टाटा वन एम जी, ये 2015 में शुरुआत हुआ था भारत के अंदर हरियाणा गुड़गांव में, यानी 8 साल की कंपनी, परंतु आज के टाइम पे इनका रेवेन्यू देखिए 1600 करोड़ से भी ज़्यादा का रेवेन्यू कर चुके हैं। ऐसे ही देखिए नेटमेड्स, हेल्थ कार्ट और भी बहुत सारे ऑनलाइन फार्मेसी मेडिकल स्टोर है जो कि आज के टाइम पे करोड़ों की Business जनरेट कर रहे हैं। यानी हेल्थ सेक्टर में भी बहुत कुछ Business करने का अपॉर्चुनिटी है। जैसे कि देखिए आप मेडिकल स्टोर ओपन कर सकते हैं, आप डायग्नोस्टिक सेंटर को ओपन कर सकते हैं, या फिर pathology lab, clinic, hospital, nursing college आप ओपन कर सकते हैं, मेडिकल कॉलेज ओपन कर सकते हैं, या फिर मेडिकल लैबोरेटरीज, या फिर देखिए हेल्थ केयर कंसल्टिंग आप प्रोवाइड कर सकते हैं। तो आप देखिए इसमें अगर आप किसी में आपके पास स्किल है, आप इंटरेस्ट रखते हैं, तो आप इसका Business ज़रूर आप शुरू कर सकते हैं। ये सदा चलने वाला Business है और मार्केट के अंदर इसका हमेशा डिमांड भी रहता है। और इसके बाद देखिए एजुकेशन सेक्टर। देखिए भारत के अंदर लोग अपने बच्चे को पढ़ाने के लिए सब कुछ दांव पर लगा देते हैं। जैसे कि 1947 में जब भारत आज़ाद हुआ था तो उस समय हमारा लिटरेसी रेट था 12%, परंतु आज के टाइम पे भारत के अंदर लिटरेसी रेट देखिए 77%, यानी 25 करोड़ से ज़्यादा स्टूडेंट जो कि आज के टाइम पे सिर्फ स्कूल में पढ़ रहे हैं।
तीन लाख से ज़्यादा स्टूडेंट जो कि अलग अलग देशों से भारत के अंदर पढ़ने के लिए आते हैं। यानी देखिए पंद्रह लाख स्कूल भारत के अंदर है, फोर्टी थ्री थाउजेंड से ज़्यादा कॉलेजेस है, एक हज़ार से ज़्यादा यूनिवर्सिटीज़ है। यानी अगर आप एजुकेशन इंडस्ट्री में इंटरेस्ट रखते हैं और आपके पास वो स्किल है तो फिर आप इस Business को आसानी से कर सकते हैं, क्योंकि ये भी हमेशा चलने वाला Business है। यानी एजुकेशन सेक्टर के अंदर कई कंपनियां कुछ सालों के भीतर करोड़ों की Business कर चुके हैं। जैसे कि देखिए अनअकैडमी, ये 2015 में शुरुआत हुआ था, आठ साल की कंपनी, परंतु आज के टाइम पे देखिए 400 करोड़ से भी ज़्यादा का रेवेन्यू कर चुका है। ऐसे ही देखिए अपग्राड, ये आठ साल की कंपनी है, वेदांतु नौ साल की कंपनी है। ऐसे ही देखिए Toppr, Simplilearn, White Hat Junior, Byju's, ये जो सारे कंपनी है ना, ये कुछ सालों के भीतर करोड़ों की Business कर चुके हैं। यानी आप देखिए दस पंद्रह साल पहले की अगर हम बात करें, जब हम लोग पढ़ाई करते थे, किसी भी चीज़ की एजुकेशन की ज़रूरत होती थी, हमें स्कूल या फिर कॉलेज या फिर किसी भी इंस्टीट्यूशन में जाना पड़ता था एजुकेशन के लिए। परंतु आज के टाइम पे देखिए एजुकेशन बिल्कुल बदल गया। खास करके कोरोना ने सबको सिखा दिया, जब आपको दो साल तीन साल घर के अंदर बंद रहना पड़े तो फिर ऐसे सिचुएशन में आप ऑनलाइन एजुकेशन ही ले सकते हैं। यानी देखिए एडटेक इंडस्ट्री के अंदर कुछ कंपनी कुछ सालों के भीतर करोड़ों की रेवेन्यू कर चुके हैं और ये आगे और भी करेंगे, क्योंकि एडटेक इंडस्ट्री आगे और भी चलता रहेगा। तो ऐसे में देखिए अगर आपके पास वो स्किल है, एजुकेशन सेक्टर में आपके पास कोई स्किल है, आप इंटरेस्ट रखते हैं, तो फिर इसमें Business करने के लिए आपके पास बहुत कुछ है। जैसे कि देखिए आप कोचिंग क्लासेस आप ओपन कर सकते हैं, या फिर आप ऑनलाइन टीचिंग प्रोवाइड कर सकते हैं, ट्यूशन सेंटर ओपन कर सकते हैं, एजुकेशनल आप यूट्यूब पे ना एजुकेशनल चैनल आप ओपन कर सकते हैं, या फिर देखिए आप एजुकेशनल ब्लॉग लिख सकते हैं, होम ट्यूशन प्रोवाइड कर सकते हैं, प्री स्कूल ओपन कर सकते हैं, स्कूल कॉलेज भी आप ओपन कर सकते हैं, या फिर करियर काउंसलिंग भी आप प्रोवाइड कर सकते हैं। इनमें से किसी को भी आपको पसंद आए आप उसका Business आप शुरू कर सकते हैं। इसके बाद देखिए लॉजिस्टिक एंड ट्रांसपोर्टेशन। देखिए किसी ने ये नहीं सोचा था कि एक दिन ऐसा होगा पूरे दुनिया भर का दुकान आपके मोबाइल के अंदर होगा और आप घर बैठे-बैठे जो चाहे वो शॉपिंग कर सकते हैं। यानी आप इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम से लेके personal care, furniture, fashion, grocery, food, medicine, insurance, ticket, ये सारे चीज़ें घर बैठे-बैठे आपको मिल जाएंगे। यानी देखिए इसमें जो काम करने वाले कंपनी है ना, ये आज के टाइम पे लाखों करोड़ों की Business कर रही हैं। आप अमेजन को देखिए, 2013 में इसका एंट्री हुआ था भारत के अंदर, वो भी मुंबई के अंदर एक छोटा सा वेयरहाउस लेके सौ सेलर के माध्यम से ये शुरुआती में ना सिर्फ किताबें बेचते थे। परंतु आज के टाइम पे देखिए हर किसी के मोबाइल के अंदर आपको अमेजन एप्लीकेशन नज़र आएंगे और अमेजन पे आप सारे चीज़ें भी खरीद सकते हैं, जिसके चलते अमेजन इंडिया आज के टाइम पे लाखों करोड़ों की कंपनी बन चुकी है। ऐसे ही आप फ्लिपकार्ट को देखिए, ये 2007 में भारत के अंदर शुरुआत हुआ था, 16 साल की कंपनी, परंतु आज के टाइम पे देखिए 99.5% भारत के अंदर हर एक पिन कोड के अंदर ये अपना सामान डिलीवरी करते हैं। और भारत के अंदर 48% फ्लिपकार्ट का अकेला मार्केट शेयर है और बाकी जो 52% है ना, उसके अंदर अमेजन, स्नैपडील, नायका, मिंत्रा, ये सारे कंपनी लाखों करोड़ों की कमाई कर रहे हैं। इसके अलावा देखिए, अगर आपका घर बैठे खाना चाहिए तो उसके लिए जोमेटो और स्विगी अवेलेबल है। आप घर से कहीं बाहर जाना चाहते हैं, ओला, उबेर और रैपिडो अवेलेबल है। या फिर आपको हेल्थ और मेडिसिन के लिए नेटमेड्स और फार्मेजी अवेलेबल है। आपको ग्रोसरी चाहिए, उसके लिए देखिए ग्रोफर्स और बिग बास्केट अवेलेबल है। आप कहीं जाना चाहते हैं, ट्रेन, बस, फ्लाइट का टिकट चाहिए आपको, उसके लिए मेक माई ट्रिप, गोआईबीबो अवेलेबल है। आपको इंश्योरेंस चाहिए, पॉलिसी बाजार अवेलेबल है। अब आप ध्यान से देखिए, ये सारे कंपनी कर क्या रहे हैं, यानी ये जो कंपनी है ना, ये यही कर रहे हैं। देखिए, जो प्रोडक्ट बेचना चाहते हैं, यानी जो सेलर और जो प्रोडक्ट खरीदना चाहता है बायर, ये दोनों के बीच में एक प्लेटफॉर्म क्रिएट करके दोनों को एक साथ जोड़ देते हैं। यानी एक जगह से प्रोडक्ट लेके दूसरे जगह तक पहुंचाने का काम करते हैं और बीच में अपना कमीशन लेते हैं, यानी प्रोडक्ट में भी और ट्रांसपोर्टेशन में भी। जैसे कि देखिए, जब आप जोमेटो में खाना ऑर्डर करते हैं ना, तो खाना कोई लेके आपके पास आता है, यानी एक प्रकार का ये ट्रांसपोर्टेशन का ही काम करता है। फ्लिपकार्ट, अमेजन ये भी तो सेम चीज़ें करते हैं, यानी ना ये प्रोडक्शन करते हैं, ना इनका प्रोडक्ट होता है, बल्कि ये सिर्फ किसी और का सामान किसी और के पास पहुंचा देते हैं, जिसके अंदर मेन रोल होता है लॉजिस्टिक और ट्रांसपोर्टेशन। और किसी ने ये नहीं सोचा था कि सामान इधर से लेके उधर पहुंचाने में इसके अंदर भी लाखों करोड़ों की Business जनरेट हो सकता है और हो रहा है। जैसे कि देखिए, ई कार्ट, एक्सप्रेस भी, या फिर delivery, D H L, Blue Dart, D T D C, FedEx, ऐसे और भी बहुत सारे कंपनी हैं जो कि लॉजिस्टिक और ट्रांसपोर्टेशन के अंदर आज के टाइम पे करोड़ों कमा रहे हैं। अब देखिए, आप ये सोच रहे होंगे कि सर ये सारी चीज़ें तो ठीक है, परंतु इसे सुन के हमें क्या फ़ायदा मिलेगा या फिर हम इसके अंदर कैसे Business जनरेट कर सकते हैं। देखिए, आप अक्सर सुने होंगे जब दशहरा आता है, दिवाली आता है, उस टाइम पे ना अलग-अलग प्लेटफॉर्म पे ऑफ़र निकलता है। जैसे कि फ्लिपकार्ट में देखिए बिग बिलियन ऑफ़र, या फिर अमेजन पे देखिए तो ग्रेट इंडियन फेस्टिवल, या फिर मिंत्रा में देखिए बिग फैशन फेस्टिवल, यानी अलग-अलग प्लेटफॉर्म पे अलग-अलग ऑफ़र निकलता है। परंतु आप देखे होंगे जब आप फ्लिपकार्ट या अमेजन पे उस टाइम पे कुछ ऑर्डर करने के लिए देख रहे हैं, कभी-कभी ऐसे भी आपके साथ हुआ होगा, आपका ऑर्डर वो लोग एक्सेप्ट ही नहीं कर रहे हैं, क्योंकि मुझे लगता है पूरे साल भर में वो जो एक दो महीना है ना, उसके अंदर वो सबसे ज़्यादा कमाई करते हैं।
और वो एक्सेप्ट इसीलिए नहीं कर पाते हैं। आप सोचिए, अमेजन फ्लिपकार्ट करोड़ों की कंपनी है, परंतु उनके पास जो डिलीवरी पार्टनर है वो भी डिलीवरी नहीं कर पा रहे हैं। वो इतना भीड़ रहता है, वो भी टाइम पे डिलीवरी नहीं कर पा रहे हैं, इसीलिए तो एक्सेप्ट नहीं कर पा रहे हैं ना। तो आप सोचिए कितना बड़ा गैप है। यानी आप खुद ब्रेनस्टॉर्मिंग करिए, आप इस इंडस्ट्री के अंदर अगर आना चाहते हैं, आपके पास वो स्किल है, आपके पास वो इंटरेस्ट है, तो फिर आप ज़रूर कुछ ना कुछ कर सकते हैं। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को आप सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि देखिए ऐसे वीडियो बनाने के लिए ना बहुत रिसर्च करना पड़ता है। बहुत रिसर्च के बाद मैं ऐसे वीडियो आप लोगों के लिए बना पाता हूँ, परंतु आपका एक लाइक और एक सब्सक्राइब मुझे वो मोटिवेशन देगा ऐसे वीडियो और बनाने के लिए। तब तक के लिए मैं विजय कुमार आप सभी लोगों को हृदय की गहराइयों से बहुत बहुत धन्यवाद।